आपने मुझे बोलने काईजाज़त दिया, मैं आपकी अभारी हूँ, भर्तिया राश्टिया कांगरिस की तराफ, मैं नारीशक्ती बंदन अदिनियम दो हजाद टेज के समार्तन में कड़ी हुई हूँ, दूए से बड़ी हुई रसोई से लेकर, रोश्टिय से जगमगाती हुई स्टेडियम तक, भारत की स्ट्री का साफर बहुत लंबा है, लेकिन आखिर खार उसने मंजिल को चू लिया है, उसने जनुन दिया, उसने परिवार चलाया, उसने पुरुषों के बीच तेज दोर लगाई, और असीम धीरच के साथ, अकसर कुद को हारते हुए, लेकिन आखिरी बाजी में जीते हुए देखा, भारत की स्ट्री के रिदे में, महसागर जैसा धीरच है, उसने कुद के साथ कुई बेमानी की शिकायत नहीं की, और सिर्फ अपने फैदे के बारे में, कभी नहीं सोचा, उसने नदियों की तरह सब की बहाय के लिए काम किया है, और मुश्किल वक्त में हिमाले की तरह अदिद्ग रही। स्थ्री के धैर्य का अंदाज लगाना नमुम्किन है, वह आराम को नहीं पैचानती और तक जाना भी नहीं जानती। हमारे महानदेश की माह है स्थ्री, लेकिन स्थ्री ने हमें सिरफ जनम ही नहीं दिया है। अपने अपने आसों खुनपसीने सीच कर हमें अपने बारे में सोचने लायक, हुद्दिमान और शक्तिशाली भी बनाया है। अध्यक्ष महादे, स्थ्री का महेनत, स्थ्री का गरीमा और स्थ्री के त्याक की पहचान करके ही हम लोग मनुश्यता की परिक्षमें पास हो सकते। अजादी के लराई और नए भारत के निर्मान के हर मोर्चे पर स्थ्री पुरुष के साथ कंदे से कंदा मिला कर लरी है। वह उम्मीदों, अकंचाव, तकलीफों और गार के हस्ती के बोज के नीचे नहीं दबी। सरोजनी नाइदू, सुचेता क्रिपलानी, अरुना असाफली, विजयलक्ष्मी पंडेट, राजकुमार अम्रिट कौर और उनके साथ तमाम लाको लाको महिलाई से लेकर आज की तारिक तक स्त्री ने कतिन समय में हर बार महात्मा गांदी, पंडिचवारला नेहु, सरदार पतेर, बाबा सहाब बनबेट कर और मुलाना आजाद के सपनों को जमीन पर उतार कर दिखाया है। इंडिरा गांदी जी का व्यक्तित्व इस सिल्सिले में एक बहुती रोशन और जिंदा मिसाल है। अभ्याक्ष्मा होदे, खुद मेरी जिंदगी का यह बहुत मार्मिक शान दे। पहली दफा स्तान्य निकायों में स्त्री की भगिदारी तैक करने वाला संविधान संशोडन मेरे जीवन साथी राजीव गांदी जी ही लाए थे, नोने लाए थे जो राज्य सबा में साथ गोतों से गिर गया था। बाद में प्रदानमंत्री पीवी नरसी मराओ जी के नित्रित्व में कांगरे सरकार ने ही उसे पारिट कराया। आज उसी का नतीज़ा है कि देशबार के स्तान्य निकायों के जरिये हमारे पास 15 लाग चुनी हुई महीला नेता है। राजीव गांडी जी का सपना अभी तक आदा ही पूरा हुआ है। बिल के पारित होने के साथ ही वह पूरा होगा। अध्याक्स महोदे, कांग्रेस पार्टी इस पेल का समार्तन करती है। हमें इस बिल के पास होने से कुशी है, मागर इसके साथ साथ एक चिंता भी है। मैं एक सवाल पोचना चाहती हूँ। पीछले तेड़ा वर्षों से भर्तियस थ्रियों अस्त्रियां अपनी रजनीटिक जिमेदारी का इंतजार कर रही है। और अब उन्हें कुछ वर्ष और इंतजार करने के लिए कहां जा रहा है। कितने वर्ष? दो वर्ष? चार वर्ष? छे वर्ष? आठ वर्ष? क्या भारत की स्त्रियों के साथ वा परताव उचीत है। बर्ष राश्टिया कांगरिस की मांग है कि यह बिल फोरन अमल में लाए जाए। लेकं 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 इसके साथ ही कास्ट सेंसस कराकर्थ, शेडूल कास्ट, शेडूल ट्राइब, और बीसीज की महिलाओ के अरक्षन की व्यावस्ता की विए। सरकार को इसे साकार करने के लिए भी जो कादम उठाने की जरूरत है, वो उठाने ही चाहिए। अध्याक्ष महोदे, श्ट्रियों के योगदान की स्विकार करने और उसके प्रती आभार व्यक्ट करना का यह सब से उचेच समय। इस बिल को लागू करने में और देरी करना भारत की स्ट्रियों के साथ घोर नाइंसाफी है। बर्तियर आश्टिया कांग्रिस की तराफ से, मैं आपके द्वारा सरकार से मांग करती हूँ, कि नारी शक्ती बंदन अधिनियान दो हजार तेश को उसके रास्ते की सारी रुखावतों को दूर करते हुए जल्दी से जल्दी लागू किया जाए। ऐसा, ऐसा करना, ऐसा करना ना सिर्फ जरूरी है, बाकी संबाद भी है। झाल झाल झाल